हेलो दोस्तों, kitchen king Special dish में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की रेसिपी मैं आपके साथ बटन मशरूम की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, इसे मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे बोला था कि आप बटर मशरूम की रेसिपी शेयर कीजिए, तो मैं खास उन्हीं के लिए ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो इस वीडियो में मैं इसे साफ़ करने से लेकर इसे बनाने तक की पूरी विधि शेयर कर रही हूँ, तो आप इसे पूरा देखिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं 200 ग्राम ये मशरूम लिए हैं। तो पहले हम इसे अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसे साफ़ करेंगे। तो इसके ऊपर में एक पतली सी लेयर होती है, इसे हमें इस तरीके से निकालना होता है। ये देखिए, बस इसके नीचे साइड से इसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए, तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाती है और अच्छे से साफ़ भी हो जाती है। ये देखिए, तो इस तरीके से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। और बहुत जने इसे आटा लगा करके साफ़ करते हैं, तो उस तरीके से भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं, लेकिन ये तरीका बहुत ही आसान है। ये देखिए कितने अच्छे से ये साफ़ हो गई है। तो इस तरीके से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। तो इसी तरीके से हम सारे ही मशरूम को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी सब्जी बनाएंगे। तो ये देखिए, और अगर इस तरीके से ना निकले तो आप इस तरीके से चाकू से भी इसे छील सकते हैं। और इसके डंठल वाले भाग को भी इस तरीके से चाकू से छील लेंगे। और इसके नीचे साइड को हम इस तरीके से छोटा सा कट करके हटा देंगे। तो ये देखिए, हमारे मशरूम अच्छे से साफ़ हो गई है। तो चलिए अब इसी तरीके से हम बाकी के भी बचे मशरूम को साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं। तो ये देखिए, मैंने सारे ही मशरूम को अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और ये अच्छे से पूरी तरह से क्लीन हो गई है। तो चलिए अब इसे हम काट लेते हैं। तो ये देखिए, मैं इसे इस तरीके से काट रही हूँ, आप अपने हिसाब से इसे काट सकते हैं। तो सारे ही मशरूम को हम इसी तरीके से काट लेते हैं। आप इसे चार टुकड़ों में भी काट सकते हैं। मैं इसे इस तरीके से काट रही हूँ, आप अपने हिसाब से इसे काट सकते हैं। और ये देखिए, मैंने इस तरीके से सारे ही मशरूम को काट लिया है। तो चलिए अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें हम एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक तेज पत्ती लिया है, सात से आठ काली मिर्च के दाने लिए हैं, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के लिए हैं, तीन हरी इलायची ली है और जावित्री का फूल लिया है। आप अपने हिसाब से खड़े मसाले डाल सकते हैं, जो भी आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। और इसे हम तेल में डाल करके इसे अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि इसका सारा फ्लेवर तेल के अंदर अच्छे से आ जाएगा। और फिर इसमें हम दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे।
और अब हम प्याज को हल्की सी गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे और प्याज के साथ हम हरी मिर्च को भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च को बारीक काट करके लिया था। आप मिर्ची आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये हल्की सी गुलाबी हो चुकी है। तो अब इसमें हम सात से आठ लहसुन की कलियों को और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, जिसे मैंने दरदरा कूट लिया है। इसे डाल देंगे और इसे हम प्याज के साथ थोड़ी देर के लिए पका लेंगे, जिससे कि इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए, सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी है। तो अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो रखा है और इसी के साथ इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि मसाले जलेंगे नहीं और अच्छे से पकेगी। और अब इसे हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए सारे मसाले अच्छे से पक चुकी है और इसमें से तेल अलग होने लगे हैं। तो अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक काट लिया था। इसे डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर जल्दी पके इसके लिए इसमें हम नमक डाल देंगे। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे हम ढक कर के पकाएँगे, जिससे टमाटर बहुत ही जल्दी से गल जाएगी, अच्छे से पक जाएगी। तो इसे हम ढक देते हैं और थोड़ी देर बाद इसे हम चेक करेंगे। तो ये देखिए टमाटर बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, लेकिन हमें इसे थोड़ी देर के लिए और पकाना है। तो इसे हम फिर से ढक देते हैं और थोड़ी देर के लिए और पका लेते हैं। और थोड़ी देर बाद इसे हम फिर से चेक करेंगे। तो ये देखिए सारी मसाले अच्छे से पक चुकी है और साथ ही टमाटर भी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है और इसमें से तेल भी अलग होने लगे हैं, यानी कि मसाले अच्छे से पक करके तैयार हैं। तो अब इसमें हम ये mushroom को डाल देंगे और इसमें हमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, क्योंकि जब हमने इसे धोया था तो इसमें थोड़ा सा पानी है, उसी पानी से ही अच्छे से पक जाएगी। तो इसे हम ढक देंगे और लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। और ये देखिए थोड़ी देर बाद इसे हम चेक करेंगे। तो ये देखिए mushroom ने काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है, तो इसी पानी से ही ये mushroom अच्छे से पक जाएगी। तो इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे, फिर इसे हम ढक देंगे और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसका सारा पानी सूख न जाए। तो ये देखिए मैंने इसे लगभग सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है और ये अच्छे से पक भी चुकी है और इसका पानी अच्छे से सूख गया है। ये देखिए, तो अगर आप इसे इस तरीके से रखना चाहते हैं सूखा तो आप इस तरीके से रख सकते हैं और अगर आप इसे ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जितना आपको ग्रेवी रखना है सब्जी में उस हिसाब से इसमें पानी डाल लीजिएगा। और अब इसे हम ढक देंगे और ढक करके इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे।
और इसे हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे। तो ये देखिए सब्जी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुके हैं। देखिए तो इस तरीके से आप ये सब्जी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब इसमें हम हरे धनिया की पत्ती डाल देंगे बारीक काट करके और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए और पका लेते हैं। और ये देखिए इस तरीके से ये mushroom ki sabji बन करके तैयार है। तो चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारी बटर mushroom ki sabji बन करके तैयार है। बहुत ही आसान तरीके से सब्जी बन करके तैयार हुई है और बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार हुई है। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।